तो बेसिकली ये जो बोर्ड है, इस बोर्ड में अभी आज का जो केस स्टडी बनने वाला है, बहुत ही इम्पोर्टेंट केस स्टडी है। और थोड़ा सा भी अगर वीडियो फॉरवर्ड कर दिया तो समझ में नहीं आएगा। तो जितने टाइम वीडियो हो मतलब प्रॉपरली देखो। अगर कुछ सीखना है तो बहुत ही अच्छा एक केस स्टडी बना के दे रहा हूँ आज, जो कि कोई फ्री में नहीं देता है। तो चलो <clears throat> फ्री में ही देते हैं। तो बस एक लाइक कर देना अगर अच्छा लगे तो। तो देखो ये एक बोर्ड है, ये जिसका बोर्ड है, बोर्ड में प्रॉब्लम था रीस्टार्ट का। तो बार बार रीस्टार्ट हो रहा था तो जिसका बोर्ड है वो भी इस लाइन पे काम करते हैं थोड़ा बहुत। तो उनके पास भी R T eight zero nine F है, ये वाला, देख सकते हो। तो उसने क्या किया, इस बायोस को रिमूव किया और इससे बायोस को लेटेस्ट वाला जो बायोस है वेबसाइट में मतलब ऑफिशियल साइट में इस बोर्ड का तो ये कौन सा बोर्ड है ये ज़्यादा प्रेफर नहीं करता है, मैटर नहीं है, तो फिर भी model A three prime A three two zero M K. तो इससे बायोस को रीप्रोग्राम किया, उसके बाद बायोस चिप को जब यहाँ पर बायोस चिप रहता है, बायोस चिप को जब यहाँ पर सेट किया, उसके बाद बोर्ड तो चल रहा है बिंदास, पर बोर्ड में डिस्प्ले नहीं है। अभी देखो प्रॉब्लम इसका कहाँ पर हुआ है, छोटा सा एक केस स्टडी है, पर इसमें बहुत कुछ मैं एक्सप्लेन कर, करूँगा इस वीडियो में। आप केयरफुली देखो वीडियो को और समझने की कोशिश करो। तो मैं भी कोशिश करता हूँ पूरा समझाने की, ताकि ये वीडियो अगर समझ गए तो नेक्स्ट टाइम प्रॉब्लम में नहीं पड़ोगे कभी भी। तो ये क्या है, ये जो प्रोग्रामर है ये हमारा R T eight zero nine F series का है, ठीक है। तो इस सीरीज में ओनली थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट का ही बायोस सपोर्ट करता है। मतलब इस प्रोग्रामर से अगर आप कोई भी बायोस प्रोग्राम करते हो लैपटॉप डेस्कटॉप का, अदरवाइज इससे और भी बहुत कुछ काम होता है। तो हम डेस्कटॉप लैपटॉप के ऊपर ही बात कर रहे हैं, तो इसलिए इस पे ही टॉपिक रखेंगे। तो 3.3 अगर जो भी motherboard में बायोस है उसी बायोस को ही इससे आप रीड राइट कर सकते हो। तो बंदे ने इस पे डाला, इसको राइट किया, फिर चिप को लगाया, तो काम नहीं बना। तो देखो बेसिकली क्या है, इस बोर्ड में जो बायस है ये 16 एमबी का चिप है, ठीक है। ये 16 एमबी का चिप है। अभी ये 16 एमबी का चिप है और ये 1.8 वोल्ट सपोर्ट करता है। अभी देखो क्लियर कर दूं तो बोर्ड को मैं पावर दे रहा हूँ, ट्रिगर दे रहा हूँ, ठीक है। ये बोर्ड को ट्रिगर दिया और देखो बोर्ड बिंदास चल रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है, सब कुछ प्रॉपर है। इसका सीपीयू मतलब हीट हो रहा है नॉर्मल, और डिस्प्ले इसका नहीं आएगा, कभी भी ये डिस्प्ले आउट नहीं करेगा। तो रीस्टार्ट वाला जो प्रॉब्लम है वो बायोस करने के बाद फिक्स हो गया, पर डिस्प्ले इसका चला गया। तो ज़्यादातर लोग यहाँ पर ही गलती करते हो जो नया नया काम करते हो, तो आप ध्यान लगाओ इस बोर्ड में। तो देखो इसका जो बायस है, इसका जो बायस है, बोर्ड अभी चल रहा है, ठीक है, पर बोर्ड में डिस्प्ले नहीं है, बाकी कुछ इशू नहीं है। तो देखो इसका आठ नंबर पिन ये मिलेगा, ये कितना वोल्ट सपोर्ट करता है, 1.8 वोल्ट। ये है आठ नंबर पिन दिख रहा है, तो 1.8 वोल्ट ये सपोर्ट करता है। तो गलती यहाँ पर हुआ है इस बोर्ड में, देखो बज्जर लगा हुआ है पर बीप नहीं करता है, डिस्प्ले भी नहीं, डिस्प्ले भी मैंने सेट करके रखा है। ये देखो वीजीए लगा के रखा है, मॉनिटर, ये देखो, ये देखो मॉनिटर पे कोई भी रिस्पॉन्स नहीं है। अगर हम इसका सीपीयू देखें तो सीपीयू हीट हो रहा है, सीपीयू इसका हीट हो रहा है, ठीक है, पर हल्का फुल्का एकदम मन, मतलब हल्का फुल्का, बहुत ज़्यादा हीट नहीं होगा ये। तो अभी इसे ऑफ कर देता हूँ और एक चीज़ मैं बता देता हूँ। देखो ये अभी जो मैं बताऊंगा यही इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो मेनली क्या है, अभी थोड़ा सा एक्सप्लेन करना पड़ेगा, कहाँ गया, थोड़ा सा साथ में बने रहो, मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ ताकि आप कभी भी, मैं ऐसे वार्निंग बार बार देता हूँ, कभी ना कभी दो तीन वीडियो में दे के रखा है, फिर भी और एक बार मैं दे देता हूँ। और ये मिल नहीं रहा है, मुझे मिल नहीं रहा है, कहाँ गया ये सॉकेट, एक सेकेंड, यहाँ पर ही था, अभी मिल चुका है। तो देखो प्रॉब्लम, गलती कहाँ पर हुआ है बंदे का, तो वो भी देखेगा वीडियो, तो देखे सुधर जाए। तो ये जो प्रोग्रामर है R T eight zero nine F, इसके साथ एक सॉकेट मिलेगा आपको, ये वाला, ये वाला सॉकेट आपको। तो देखो ये सॉकेट बेसिकली ऑनलाइन में मिलता है, पर ये socket R T eight zero nine H के साथ आता है। पर अगर आपके पास R T eight zero nine H है तो सारा झिकझक खत्म, आप उसी से ही काम करो, कोई दिक्कत नहीं आएगा। अगर आपके पास ये R T eight zero nine H नहीं है, ये प्रोग्रामर अगर नहीं है, तो आप इससे अगर काम करना चाहते हो तो आपको अलग से ये एडाप्टर परचेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखो एक एल डी ओ है जो कि रेगुलेटर में वन पॉइंट ये ट्रिपल वन सेवन है, A S M triple one seven one point eight volt, ये दिखेगा नहीं, ये देखो 1.8 वोल्ट। तो ये एक एडाप्टर आता है जो अगर आप इस एडाप्टर को ऐसे मतलब सेट करके, ऐसे सेट करके फिर अगर इसको इस पे फिर ये सॉकेट लगाना पड़ेगा, उसके बाद जाके अगर आप ऐसे, एक सेकेंड क्लियर हो जाए भाई, ऐसे ये इसका सेटअप ऐसे बनेगा। अगर आपके पास ये प्रोग्रामर है तो एज it is ऐसा सेटअप आपको बनाना पड़ेगा। आप ध्यान से देख लो, ऐसा सेटअप अगर आपने बना के यहाँ पर अगर चिप डाला, बायस का चिप, फिर इससे इससे प्रोग्राम किया तो आपका बायस प्रॉपर वर्क करेगा, डिस्प्ले आएगा बोर्ड में। अदरवाइज आपने अगर ये चिप हटा के डायरेक्टली यहाँ पर ये चिप डाल के यहाँ पर बायस फाइल डाल के अगर प्रोग्राम कर दिया, 1.8 वोल्ट को अगर 3.3 वोल्ट से प्रोग्राम कर दिया तो 90% केस में ये जो चिप है ये भी ख़राब हो जाता है। ये तो फर्स्ट, और सेकंड काम तो नहीं करेगा, 100% में 300% बोर्ड में डिस्प्ले नहीं आएगा, और 100% में 80% जो चिप है आप 1.8 वोल्ट का चिप इससे डालोगे अगर प्रोग्राम कर दिया तो वो चिप भी 80% ख़राब हो जाता है। 20% केस में कुछ कुछ चिप बच जाता है, पर मैंने देखा है जितने भी मिला है, मैंने भी बहुत पहले अप्लाई करता था, चिप ख़राब हो जाता है। उसी चिप को अगर R T eight zero nine H से हम प्रोग्राम करते तो वो चिप से काम नहीं बनता। तो पहला ऑप्शन तो हमारा ये है, आप पहले ये इस एडाप्टर को लगाओ, इस एडाप्टर को लगाओ, फिर इसके ऊपर ये सेट करो। ये जो सॉकेट आता है 200 मिली से लेके, ये देखो 200 मिली से लेके 209 मिली तक एस ओ पी एट यहाँ पर लिखा हुआ है ये सॉकेट। इसमें ये देखो ये है एक मैंने बायस चिप रेडी करके रखा है 1.8 वोल्ट का 16 एम बी का। तो ऐसे चिप को सेट करना है। इसका अलाइनमेंट होता है ये मतलब किधर एक नंबर पिन जाएगा, ये ज़्यादातर पता है सबको, पर जिसको पता नहीं है तो डिटेल्स में एक वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तो अलाइनमेंट करके इसको सेट करना होता है। ये गया फर्स्ट ऑप्शन। सेकंड ऑप्शन ये हटा दो, आप क्या कर सकते हो। सेकंड ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन जिनका बजट नहीं है, तो जिसका बजट कम है, मतलब प्रोग्रामर परचेस नहीं कर पा रहे हो, तो उनके लिए एक ऑप्शन है ये वाला। तो इसका मॉडल आता है C H three four one है। तो एक चीज़ मैं बताता हूँ, ये जो सेकंड ऑप्शन है ये ऑप्शन इनवैलिड है। ये ऑप्शन इनवैलिड क्यों है? इससे अगर आप 1.8 वोल्ट चिप को रीप्रोग्राम करते हो इसमें चिप डाल के ये प्रॉपर सक्सेसफुल मतलब रीड दिखाएगा, राइट हो चुका है, सक्सेसफुली मैसेज आएगा। आप तो समझोगे बस मेरा काम बन गया, चिप डालोगे डिस्प्ले नहीं आएगा। मतलब नाइन्टी हंड्रेड परसेंट में से मतलब सिक्सटी परसेंट प्रोग्रामर काम नहीं करता है ठीक ठाक ये वाला प्रोग्रामर 1.8 वोल्ट के केस में, और 40 परसेंट केस में आपको सक्सेस मिलेगा, पर 60 परसेंट केस इस प्रोग्रामर से आपको सक्सेस नहीं मिलेगा। क्योंकि ये आ, मैं कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं बता रहा हूँ, क्योंकि हम करते करते मतलब यहाँ पर आए हैं, बहुत दिन से इस फील्ड में है, ठीक है। मतलब सब कुछ ट्राई कर करके जब नहीं होता है तभी जाके कुछ सोल्यूशन दे के वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो ये ऑप्शन तो मैं पहले से ही डिस्कनेक्ट करता हूँ, तो इसको मैं ऑप्शन में नहीं रखूँगा। पर जिनके पास ये प्रोग्रामर के अलावा कोई दूसरा प्रोग्रामर नहीं है और इसमें ओनली बिन फाइल सपोर्ट करता है, इसमें अगर वही 1.8 वोल्ट का बायस अगर आसूस का ही बोर्ड से ऑनलाइन से अगर आप ऑफिशियल साइट से बायस डाउनलोड करते हो तो इसमें डायरेक्टली नहीं लेगा आपको। आ, मतलब इस बायस को बिन फाइल में कन्वर्ट करना, वो कैप फाइल में रहता है, उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा, उसके बाद बिन फाइल बना के इसमें डालना पड़ेगा। तो इसमें थोड़ा सा लॉन्ग प्रोसेस है। आ, तो ये ऑप्शन मैं आ, मतलब डिनाई करता हूँ, क्योंकि इससे क्या होता है, आपके पास है प्रोग्रामर सक्सेसफुल राइट हो चुका है फिर भी डिस्प्ले नहीं आएगा। तो थर्ड ऑप्शन, अगर आपके पास बजट का इशू नहीं है, आप इस फील्ड में काम करना चाहते हो, आगे बढ़ना चाहते हो, तो आप एच ले सकते हो, R T eight zero nine H universal. और ये प्रोग्रामर मतलब ये मार्केट में बहुत ही मतलब अभी जो चल रहा है मार्केट में बहुत ही हेराफेरी चल रहा है। ये जो सेलर वाला है इसके अंदर से बॉक्स में से सॉकेट सारा निकाल के हाई प्राइस में सेल कर रहा है, और ये जो सॉकेट ये भी मिसिंग कर देता है, इसके अंदर सॉकेट बहुत सारा सॉकेट मिसिंग करके ये अलग अलग से ये 800 700 में सेल करता है बाद में। तो ये बहुत ही अगर कहीं पर कम मिल रहा है तो समझो उसके अंदर कुछ मतलब गड़बड़ है, ठीक है। तो देखो अब बात ये नहीं है, अभी इस बोर्ड में हम डिस्प्ले लाएंगे। अभी क्या करेंगे, सिंपली ये जो बायस है, अभी ये एक नया चिप है 1.8 वोल्ट का, किसी दूसरे बोर्ड से मैंने रिमूव किया, तो मैं डायरेक्टली अभी एच से ये जो चिप है इसको मैं 1.8 वोल्ट से मतलब राइट कर लूँगा, ठीक है। उसके बाद राइट करने के बाद मैं इस चिप को लगा के फिर लौटता हूँ, ठीक है। तो आप साथ में बने रहो, मैं वीडियो थोड़ा सा पॉज कर लेता हूँ, नहीं तो लॉन्ग हो जाएगा। वीडियो में पॉज कर लेता हूँ। मैं जो ये चिप है इसको एक नया बायोस डाल के यहाँ पर लगा के फिर वीडियो प्ले करके फिर दिखाता हूँ बोर्ड में। अभी देखो बीप भी आएगा, डिस्प्ले भी आएगा, तो साथ में बने रहो।
तो देखो, मैंने जो है, ये जो चिप है, इसको रिप्रोग्राम किया एक बार 1.8 वोल्ट में। तो प्रोग्रामिंग के बारे में अगर किसी को जानना है कैसे 1.8 वोल्ट चिप को सेट करके प्रोग्राम करते हैं तो उसके लिए एक अलग सा वीडियो बनाएँगे। और इस बोर्ड में जो लगा आईसी था, वो यहाँ पर रखा है। तो इसी आईसी पे ये वाला आईसी है। तो ये जो आईसी है, ये वाला जो आईसी है, इसमें 3.3 वोल्ट का बायस मतलब डाला हुआ है, प्रोग्राम किया हुआ है, प्रोग्राम मतलब 3.3 वोल्ट इससे इसको प्रोग्रामिंग किया गया है, ठीक है, मतलब राइट किया गया है। और ये 1.8 वोल्ट सपोर्ट नहीं करता है एडाप्टर के, विदाउट एडाप्टर के, ठीक है। तो इसलिए बोर्ड में दिक्कतें हो रहा था। तो इस चिप को यहाँ पर रख देते हैं, वो चिप भी सही है मैंने ख्याल से हो जाएगा, पर मैंने एक दूसरे बोर्ड से चिप डाल दिया। तो इसको थोड़ा सा साफ कर लेंगे, अभी बहुत हीट है अभी भी यहाँ पर। तो देखो ये जो प्रोसेस था मैंने पॉज कर दिया क्योंकि इसमें टाइम वेस्ट हो जाता इसलिए, ठीक है। तो क्यों नहीं आ रहा था मैंने बस रीज़न बताया। आपके पास अगर ऐसा केस आए, आप जल्दी में देखे नहीं हो कि कितना वोल्टेज है बायस में, और मतलब जल्दी में आपने प्रोग्राम कर दिया चिप को, तो आपका बोर्ड में प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम आ जाएगा। और मतलब अच्छा बोर्ड था, कुछ और प्रॉब्लम के साथ मैं भी अगर यूएसबी के प्रॉब्लम के साथ आया होगा, आपने बायोस कुछ भी देखा नहीं, बायोस को सॉरी वीजीए क्यों हटा रहा हूँ, बायोस को रिप्रोग्राम कर दिया, अब डिस्प्ले ही चला गया। और कस्टमर तो पहले बोलेगा तो भाई देखो मेरा बोर्ड में तो पहले तो डिस्प्ले भी आ रहा था, आपने ऐसा क्या किया जो डिस्प्ले ही चला गया। तो देखो अभी फिर से डिबग कार्ड में लगाता हूँ, डिबग कार्ड में कोई भी चेंजेस आपको नहीं लगेगा, डिबग कार्ड में कोई भी चेंजेस आपको नहीं लगेगा। कहाँ गया, थोड़ा सा हटाना पड़ेगा क्योंकि पहले जैसा ही ये चलेगा। पावर दिया, ये देखो डिबग कार्ड में सेम चलेगा, कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। ये देखो बीप दिया, जब भी मैंने इसको 1.8 वोल्ट से बायस को रिप्रोग्राम किया तो ये देखो ये सक्सेसफुल हो गया, ठीक है, डिस्प्ले आ चुका है, इसी बोर्ड से ही चल रहा है। तो यही है बस लॉजिक। अगर भूल के भी आप चाहे गलती से भी आप गलती ना करो, इसलिए फिर से एक बार रिमाइंड दिया मैंने ये वीडियो को। और ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, जिसको पता नहीं है उसके लिए, पर जिसको पता है, बहुत सारे लोगों को पता है, उनके पास तो मतलब आ, कोई वैल्यू नहीं है इस वीडियो का, क्योंकि जिसको एबीसीडी नहीं पता है उसके पास एबीसीडी भी बहुत टफ लगता है, और जिसको पता है वो तो इजीली समझेगा ना वीडियो को। तो ऐसा ही है, तो ऐसा बहुत सारा लोग हो जिनको पता नहीं है, ऐसा भी होता है। तो बायोस को अगर गलती से प्रोग्राम कर दिया उसके बाद डिस्प्ले चला जाता है। तो ये छोटा सा एक केस स्टडी था, अगर अच्छा लगे तो एक लाइक करके जाना, और मिलते हैं किसी नेक्स्ट केस स्टडी पे। लव you all, जय हिंद।